Welcome back to a new recipe. आज हम बना लेते हैं खस्ता खजूर। इसे बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे 100 ग्राम चीनी लिया है। चीनी में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल आधा कप के बराबर चीनी में पानी डालेंगे और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करेंगे ताकि हमारी चीनी जो है अच्छी तरीके से पानी में मेल्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है क्योंकि हमें सिर्फ 250 ग्राम मैदा का ही खजूर बनाना है। देखिए हल्का हल्का मिक्स करके इसे साइड में रख देंगे। जब तक हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो रही है तब तक मैंने यहाँ पे 3 छोटी इलायची की बीज को निकाल के अच्छी तरीके से इसे क्रश कर लेंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे इलायची का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इलायची को कूट के यूज़ कर रही हूँ। आप दोनों चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो इलायची यूज़ करें कूट कर या आप पाउडर इस्तेमाल करें। एक बड़े बर्तन में हम यहाँ पे मैदा लेंगे। 250 ग्राम मैदा है, यानी कि हमारा पाव भर के बराबर मैदा है। कटोरी से देखें तो यहाँ पे हमारी एक बड़ी कटोरी यहाँ पे मैदा है, जिसमें कि मैंने 4 चम्मच रिफाइंड तेल डाला है। आप यहाँ पे डालडा घी, देसी घी भी डाल सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखना है। अब इसे अच्छे से हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि हमारी मोइन अच्छी तरीके से पूरे मैदे में मिल जाए। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम पानी के साथ इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो उसका वो टेस्ट नहीं आएगा, वो खस्ता नहीं बनेगा, इसलिए ये प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तेल को डाल के अच्छी तरीके से मैदे के साथ हमें मिक्स करना है ताकि इक्वली डिवाइड हो जाए सारे मैदा में। देखिए इस तरह से जब हमारा मुट्ठी बंद है और तुरंत तोड़ने पे टूट जाए, इसका मतलब हमारे मैदे में मोइन बिल्कुल परफेक्ट है। अब इस, इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे हमारी इलायची जो हमने कूट के रखी हुई थी। अब टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए एक चुटकी नमक डाल देंगे। सूखी चीज़ों को पहले एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे ताकि हम जब चीनी डालें तो हमारी जो नमक है, इलायची अच्छी तरीके से डिस्ट्रीब्यूट रहे पहले से। अब देखिए यहाँ पे हमने यहाँ पे जो शीरा बनाया था, यानी कि शुगर सिरप बनाया था, पानी में घोल के उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे और अच्छी तरीके से इसे हम गूंथ लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, ना इसे बहुत ज़्यादा हमें टाइट गूंदना है। देखिए इस रेशो का हमें ध्यान रखना है। 100 ग्राम चीनी होनी चाहिए, 250 ग्राम मैदा होना चाहिए और 4 चम्मच रिफाइंड तेल। तो देखिए ये रेशो आप याद रखेंगे तो आपका बहुत ही अच्छा सा एक बार में बिना ख़राब हुए आपका खस्ता खजूर बन के रेडी हो जाएगा। आप इसे खस्ता tikiya भी कह सकते हैं। हाँ, अगर आपको यहाँ पे खस्ता बिस्किट बनाना है, मीठी tikiya बनाना है, तो आप यहाँ पे 1 चम्मच मोइन कम डालेंगे। उसकी वजह से क्या होगा कि हमारा जो आटा है अच्छी तरीके से आपस में मिल जाएगा। तो देखिए खजूर का जो आटा होता है बहुत मिला मिला नहीं होता, इस तरह से बिखरा बिखरा सा होता है। अगर आपको खस्ता tikiya बनाना है, मीठी tikiya या shakarpare, तो 1 चम्मच आप तेल कम डालेंगे तो आपका ये बन जाएगा खस्ता tikiya. आप इसे बेल के भी बना सकते हैं तब, लेकिन जो ये हमारा खस्ता खजूर का डो है ये बेल नहीं सकता। इसे बेलने में बहुत दिक्कत आएगी क्योंकि हमने इसमें मोइन ज़्यादा डाली है।
तो इस तरह से देखिए मैं यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो दूसरा शेप भी रख सकते हैं, आप इससे हार्ड भी शेप रख सकते हैं, आप सिंपल सा भी शेप रख सकते हैं। मैंने भी बस इस तरह से हाथों से इसको दबा दबा के इस तरह से खजूर का शेप दे दिया है। इसके बाद हम जितनी भी हमारी खस्ता की खजूर है उसको ऐसे ही हम बना के रेडी कर लेंगे। अच्छी तरीके से इसे हम बना के रेडी कर लेंगे। इसको हाथ से दबाते हुए आप चाहें तो एक दो लोग की यहाँ हेल्प ले ले सकते हैं ताकि हमारा जो खजूर है फटाफट से बन जाए। तो देखिए इसे बनाना बहुत ही आसान है, सिर्फ टाइम थोड़ा लगता है, लेकिन बहुत ही सॉफ्ट सा मुंह में घुल जाने वाला खस्ता खजूर हमारा बनके रेडी होता है। उसके बाद देखिए अगर आप चाहें तो सिर्फ इसकी डिज़ाइन ऐसे ही रख सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा और लुक को इन्हेंस करने के लिए इस तरह से देखिए, जिस तरह से मैं यहाँ पे स्पून से इसको कर रही हूँ, आप यहाँ फॉक से भी कर सकते हैं। जिस तरह से आपको डिज़ाइन रखना है उस तरह से रखिए। तो देखिए हमारा इतना फटाफट से बनने वाला खस्ता खजूर जो बन के रेडी हो चुका है। अब हमें इसे फ्राई करना है। फ्राई करने में भी एक ट्रिक है, हमें इसे ना बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पे फ्राई करना है ना बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये अंदर से क्या होगा, कच्चा रह जाएगा, ऊपर से एकदम कलर आ जाएगा और इसका जो खस्तापन है वो अच्छे से नहीं आ पाएगा। और अगर हम इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो क्या होगा कि हमारा जो खजूर है वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। इसलिए मीडियम लो फ्लेम पे हमें धीरे धीरे से इसे फ्राई करना है। ये बहुत ही नाजुक है, इसे धीरे धीरे से हमें पलटना है क्योंकि हमने इसे अच्छी खासी मोइन से बनाया है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर सॉरी अगर हम इसको बहुत ज़्यादा चलाएंगे तो क्या होगा कि ये टूटने लगेगा, इसलिए हल्के हाथों से इसे चलाना है। अच्छा सा जब कलर आ जाएगा तो इसे हमें निकाल लेंगे और ठंडा करके किसी डिब्बे में पैक करके सर्व करेंगे।
recipe अच्छी लगी हो तो ये सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बराबर पे जो बेल का आइकन है उसे दबाने से मेरी recipe सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी। video अच्छी लगती हो तो थम्स अप दें।